आज हम सब यहाँ उपस्तित हैं और हमें ये पहचानने की जरूरत है कि हमारे संगठन के सामने एक बहुत बड़ी चुनोती है उस चुनोती का सामने हम कैसे करेंगे इसी के लिए हमें कठे हुए है और तीन दिनों से चर्चाद चल रही है इसके बारे में मैं कुछ एक दो अपनी बाते कहना चाहती हूँ खास तोर से उन कारिकरताओं के लिए जो देश भर में हैं लेकिन आज यहाँ उपस्तित नहीं है देखे कॉंग्रेस का कारिकरता कौन है वो अनोखे लाल है जो इस जहन्डे को लेकर कन्या कुमारी से कश्मीर तक चला वो दिनेश है जो आज दिख नहीं रहा है जो इसी तरह से देश के धज को लेकर नंगे पाउं चला कल किसी ने संसीप पठान जी का नाम लिया उत्तर प्रदेश के एक नेता थे आज जीवन कॉंग्रेस के प्रती उन्होंने निस्था दिखाई उसी तरह से मैं कई नाम ले सकती हूँ कल जब शोक प्रस्ताव हुआ ईश्वर्चंद शुकला जी का नाम नहीं लिया लेकिन ईश्वर्चंद शुकला जी उनको टिकेट नहीं मिला चुनाओं में फिर भी वे प्रचार किये और प्रचार करते करते उनका देहान्त हुआ मैं पच्चु पासी का नाम ले सकती हूँ जो रोज सुबह वही सफेद जूते पहन कर गाउं गाउं जाते थे कॉंग्रेस के लिए प्रचार करते थे कॉंग्रेस का जंडा फैराए रखे उनका भी देहान्त हुआ यूपी में हम मजाक में कहते हैं कि एक लाइफ लॉंग कॉंग्रेस सफरर होता है जो यूपी के कारिकरता हैं ये समझेंगे ये बात जो कारिकरता आज जीवन अपने वजूद के लिए संघर्ष करता है वो मैं आज थोड़ा उसके पक्ष में बोलना चाहती हूँ और मैं कहना चाहती हूँ कि जब भी हम ऐसे एकठे होते हैं तो हम नए नए प्रस्ताव लाते हैं और ये सही है हमने कहा है कि मंडल तक हमें अपना संघठन बनाना है ब्लॉक तक बनाना है नए लोगों को जोड़ना है लेकिन ये कर्मकांड नहीं होना चाहिए ये प्रस्ताव कागज पे नहीं रहना चाहिए इसको करने के लिए हम सब की जिम्मेदारी बनती है कि हम गाओं गाओं जाएं ब्लॉक ब्लॉक जाएं और अपने संघठन को मजबूती से बनाएं भारत जोड़ो यात्रा निकली स्री राहुल गांदी जी बैठे हैं उन्होंने कॉंग्रेस की विचार धारा की एक लंबी लकीर खीच के दिखाई जो बहुत समय से नहीं हुआ था उन्होंने करके दिखाया पूरे देश ने देखा कि कॉंग्रेस का कारिकर्टा कॉंग्रेस का नेता किस लिए खड़ा है किस विचार धारा के लिए लड़ रहा है उस विचार धारा का मतलब क्या है ये काम भारत जोडो यात्रा ने किया देश भर से लोग आए कन्या कुमारी में आए केरल में आए मध्यप्रदेश में आए हर जगे जहां जहां यात्रा गई वही आए जब कश्मीर में थे तो मैं कुछ महिलाओं के साथ खड़ी थी यात्रा का इंतजार कर रहे थे हम उन महिलाओं ने मुझे कहा कि तीन सालों से उनको घर से निकलने की हिम्मत नहीं थी लेकिन इस यात्रा ने उन्हें हिम्मत दी बाहर आए तो ये हिम्मत दिलाना ये हम कॉंग्रेस जनों का काम है जो समझ रहे हैं कि देश में गलत हो रहा है जो देश की राजनीती को देख कर समझ रहे हैं कि जो हो रहा है वो ठीक नहीं है उनको एक प्लैटफॉर्म देना उनकी आवाज को बुलंद करना हमारा काम है जो नहीं समझ रहे हैं उन्हें भी समझाना उनके पास जाना हमारा काम है तो ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है हमें अपने गिले शिक्वे अलग करने पड़ेंगे एक जुठ होकर लड़ना पड़ेगा हमें दिखाना पड़ेगा इस देश को कि आज नौजवानों के पास रोजगार नहीं है जितने भी विज्यापन है जो भी दिखा रहे हो जहां जहां हम जाते हैं रोजगार नहीं है रोजगार क्या जो नौजवान परीक्षा देते हैं भरती के लिए वो घोटालों में उल्जे हुए है उसके लिए क्या प्रस्ताव है हमारा ये कॉंग्रेस पार्टी इन तीन दिनों से जितने भी प्रस्ताव ला रही है जैसे किसानों के लिए मैं आज पढ़ रही थी कि एक प्रस्ताव है कि न्याय योजना की तने हमें किसानों के लिए एक योजना बनाई है बनानी है तो ये सब बातें पबलिक तक पहुचाना हमारा काम है और इसमें आपकी बहुत एहमियत है तो एक साथ हमें काम करना पड़ेगा चाहे महिलाओं के लिए उनके विकास के लिए चाहे ये समझाना कि जब की देश का किसान आज कर्ज में डूब रहा है मुश्किलों से घिरा हुआ है लेकिन जमीन प्रधान मंत्री जी अपने दोस्तों को मुख्त में दिलवा रहे है आज हमें देश को दिखाना पड़ेगा कि किस तने कुछ गिने चुने और द्योगपती आगे बढ़े जा रहे है उनकी आमदनी दुगनी तीन गुना बढ़ती जा रही है और किसान की आमदनी कम होती जा रही है नौजवानों के रोजगार कम होते जा रहे है महंगाई बढ़ती जले जा रही है किसानों को कर्ज माफ नहीं होते लेकिन बड़े-बड़े उद्योग पतियों के होते हैं ये सब बाते हमें पबलिक में ले जानी है अब हमारे पास सिर्फ एक साल बचता है हमसे उमीदे हैं ये उमीद है कि हम एक जुठ हो कि जितनी भी पार्टियां हैं जितने भी दल हैं जितने भी लोग हैं जिनकी विचार धारा इनसे विपरीत हैं वो आगे आएं एक जुठ होकर लड़ें सबसे उमीद है लेकिन सबसे ज्यादा उमीद कॉंग्रेस पार्टी से है आज और मैं जानती हूँ कि हम इस उमीद पर खरे उतर सकते हैं कि आपकी महनत से हमारी महनत से हमारी एक जुठता से हमारे समर्पन से और अपने सम्जिधान के प्रती हमारे निस्था से हम सब इस काम को करके दिखा सकते हैं तो आज जब आप यहाँ से जाएंगे घर घर जाएंगे अपने अपने क्षेत्र में जाएंगे तो आप नई लोगों को जोड़िए नई लोग जुड़ते कैसे हैं विचार धारा से जुड़ते हैं जजबातों से जुड़ते हैं और आपका मिसाल देखके जुड़ते हैं हमें मिसाल बनना चाहिए की राजनीती कैसे होनी चाहिए, किस तरहे से हमें अपनी राजनीती करनी है जब जब चुनाव आता है तो ऐसे मुद्धे उठते हैं जिस से जनता का कोई मतलब नहीं है क्यों कह रही हूं कि मतलब नहीं है क्योंकि जब रोजगार की बात होती है युवाओं की बात होती है महिंगाई की बात होती है तो इन मुद्दों पर चुनाव लड़े जाने चाहिए कि किस तरह से विकास होगा भवेशे में हम क्या प्रस्ताव रख रहे हैं हमें उपर उठना पड़ेगा और हमें सकारात्मक तरे से भविश्य के लिए अपने प्रस्ताव रखने पड़ेंगे और अपनी बात रखनी पड़ेगी मुझे पूरी उमीद है कि हम इस लड़ाई में सफल होंगे क्योंकि हम मजबूत हैं आज भी अगर आप सब यहां बैठे हो इसका मतलब है कि आप पार्टी के प्रती समर्पित हो और आप निडर हो हमारे तमाम नेताओं पर कारिकरताओं पर इस सरकार ने दमन किया है आज भी कल भी 36 गर में रेड लगवाए एजन्सियों के द्वारा क्या-क्या नहीं किया लेकिन आज भी हमारे नेताओं खड़े हैं आज भी हमारे कारिकरताओं खड़े हैं और मैं जानती हूं कि आपका संगर्ज क्या है अगर हमें पूछताज के लिए दो दिन के लिए बुलाया जाता है तो आपको जेल में महीनों के लिए रखा जाता है अगर हमें पुलीस घसीट के लिए जाती है तो आप लाटियां खाते हैं तो हम जानते हैं कि आप में कितनी हिम्मत है अब देश को भी यह हिम्मत दिखानी है देश के समविधान के लिए लोक तंत्र के लिए और एक मजबूत पाविश्य के लिए हमें सब को एक अठे लड़ना है आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद